यहां तो मुझे पांच बजे उठना पड़ता था यहां मुझे आराम से उठना पड़ता है यहां मुझे कोई नहीं उठाता है तो अभी अभी उठी हूँ मैं बड़ी बना रही है नास्ता आज के मौसम की बात करें तो मौसम भी आज लगभग बादल आ रखे हैं और हलकी फुलकी दूप लगी विया और यहां दूप आने में अभी काफी टाइम है मेरी मम्यों और मेरी बड़ी लोग ऐसी जगह रहते हैं जहां दूप आने में थोड़ा समय लगता है एक तरफ से सब के ब्लॉग देखने पर क्योंकि आज कल मेरे बड़ा घर पर ही बैठे रहते हैं सबसे पहले मैंने ब्लॉग अप्लोड करा तो बड़ा ने पहले वो देखा फिर मेरे जस्ट बात चाचा का आया तो चाचा का भी देख लिया ठीक है तो अभी और उनका इंत पर फिर में इनको अपनी नातीन दिख जाती है जो इनगे दादा दादा भूलती है तो ये खुस हो जाते हैं कि चलो कोई तो है दादा का पर गदी ही खा लिए अब हमने नास्ता कर दिया है और नास्ता करने के बाद मैं और बटी जा रहे हैं गुणने के लिए और यहां पर है गन्ने की खेती तो आज कल यहां पर गन्ने की खेती की कटाई हो रही है और एक खेतों में इतने सारे मजदूर लगे वे हैं कोई गन्ना काट रहे हैं उनकी त्रॉली गन्य स्टे भर दीगैं और दूसरे ट्रॉली जो गन्या उपपर इस देसे भर दीगैं आप एक ट्रॉली-आर के दय चांप minute प्रवाजर ने रोड के किनारे चोटी सी क्यारी बनाई है और उसमें मेथी पालक लैसुन सब कुछ लगाया गया है इधर साइड अभी गन्य की कटाई नहीं हूई है गन्य की कटाई दूसरी साइड हो रही है तो यहां पर वह काफीपत वात्रप महुत है तो अभी साइड गूमनें पर को पिस सामने के 커피itaश आराम से सय वह हैं मोंखे खेट कम दिखा रही है और इदर उदर घास ज्यदा दिक दो उसके बाद नास्ता बनता था अपना घर अपने घर ही होता है और अपना गाउं अपना गाउं ही होता है हम लोगों को अपने घर और अपने गाउं की कदर नहीं होती है हम लोग सोचते हैं कि जो लोग बाहर हैं वो कितने अच्छे हैं पर यहां आके हमें पता चलता है कि जो लोग बाहर हैं वो किस सजा मे अपना गाओं और अपना घर तो एकदम आजाद होता है कि जहां मर्जी जाओ जो मर्जी करो यहां पर बंद के रहना पड़ता है तो यहीं मैं अपनी बड़ी को समझा रहे हूं कि मुझे घर जाने दे यहां मैं बंद रखी हूं पर यार ना मुझे वहां से मेरी ममी लोगों आशने खर जाने दिया वहां से बोल दिया चली जा अपनी बड़ी के साथ रहां कुछ दिन यहां इनको फोन करके बोल रहे हैं कि उसे अपने साथ ही रखना उसे घर मत भेजना और यह लोग मुझे घर बेजने का नाम ही नहीं ले रहे हैं मेरे बड़ी मुझे ऐसे लालव यहां कि चल गूमने चलते हैं तो मेरी बटी भी मेरी मम्मी की तरह यह है लग रखिए मुझे घुमाने फिर आने पर ताकि मेरा चलना कम ना हो और यहां जैसे कुट्टे आ रहे वैसे खुद पिछर आरी और मुझे आगे भेज रही है ताकि कुट्टा काई तो मुझे बड़ी बड़ी साधी जुदी हो जाए ही कुट्टा का लेगा वहां तो सोच समझ के करवाएंगे ना यहां पर है आम का बगीचे और इस आम के बगीचे में अंदर कम से कम 20-25 कुट्टे हैं तो अब हम यहां से भी घड जा रहे हैं बड़ा मेरे को और बड़ी को पहले ही बड़ी बोल रहे थे कि क्या करोगे तुम कहीं जाके तो में कुट्टा का लेगा तो हम ह partie है कि बड़ा हमें कहीं जाने से रोक रहे हैं इसलिए हमें जाने नहीं दे रहे है पर जब हम अभी आई तो अभी हमें पता चला है कि सच में इतने सारे कुट्टे हैं यहां पर रेत रखी वी थी उस रेत में भी कुट्टे ने अपना घर बना रखा है और अंदर तक बहुत बड़ी गुफा बना रखी है खुद के रहने के लिए और कुट्टे के आतं के डर से मेरी बड़ी ने इतने सारे पतर उटा रखे हैं आत पे क्योंकि इनका वरोसा नहीं कब जपड़ जाए तो जान बची बलतो लाको पाए और अब हम लोट के गर को जाएं क्योंकि यहां सिर्फ जान का खत्रा है और कुछ नहीं है तो ऐसे खत्रे में क्या ही रहना घर ही बड़िया है हम अंदर ही रह लेंगे और अभी चलते चलते हम दूसरी साइड आए हैं क्योंकि बड़ी ने बोला इस साइड कुट्टे मुस्किल होंगे और बड़ी और मम्मी की मुझे एक आदत बहुत अजीव लगती है जैसे इनक पानी बहुत सस्ता मिलता है पर मेरी बड़ी को कहां ही पता होगा मेरी बड़ी और मेरी मुमी को सिर्फ इतना पता है कि चीजें आती है और मेहंगे आती है दूसरी बात मेरी बड़ी बोल रही है कि नारल पानी से बुल में मोटी हो जाओंगी तो अपनी बड़ी को मैंने चल रहा है और पीछे से बुगी लगी विया खुदी ही चलने पर और कुछ लोगों से ज्यादा समझदार तो मुझे यह बुगी लग रही है बहुत सारे लोगों को कितना भी समझाओं समझ नहीं आता वह बिचार अलग रखा अपने मालिक के पीछे रस्ते तो यह बहुत समझदार है यहां पर जो गणदा काट रही है उनके पात Falls है जिसे हमारी गढ़ वाली भास समें कुलारी वोलते हैं सी लगडी फाड़ने के काम आती है और इनके पास लगड़े चाक्री कर रही है beta पुलहरी को यहां की भासा में गंडासी बोला जाता है और दराती को दराती ही बोला जाता है यहां पर चीनी बनानी की फैक्टरी यानि की सूगर मिल है तो यहां पर हैं सब गन्य उसी फैक्टरी में जाते हैं इन डोडों में इतने बड़े बड़े ट्रक चलते हैं तो यहां तो ठीक है पर अपने हाँ अपने पैसों का भी लगा देते हैं और बहुत सारी लोग मुझे यह पूछ रहे हैं अभी वी कि बड़ी है? कहते हैं तो बड़ी जिसे हिंदी भासा में ताई जी और ताउ जी कहते हैं उसका हमारी गड़वाली भासा में हम बड़ी और बड़ा बुलते हैं और अभी हम आगे हैं घर और बड़ा पी रहे हैं नारेल पानी तो बड़ा कैसे और नारेल पानी और ऑफ कैमरा बड़ी क्या है वह सब मेने करा मैने हम भूमने ए थी्ट है छोड़ देर लेकर वह भूै कोड़ा अब हम बट़ने ने गर्मागम चाई बनाए ला दी है और CTL AI Kung कपो पर मैं मरी बड़ी और मेरी बड़ी और मेरे बड़ी सबीड लोग घर पर है तो हम भी पी dirty चाहि और अभी मेरी बड़ी ने पंजामी की तरह यहां पर चाहरे है और works smart कर के county में लग रखीये मेथी चंड़ने और आज यहांच की तो वीडियु में बहु हम लोगों के कमेंट ़ि दियावोक किता जोब करते है और आपकी जूब किते है तो मेरे बधा भुला थानके थानके मरे बधा कंडली जूब किते एञार, ञाल जाए लोगो ने सून लुजा है कि मिरे बधा कोई है मेरे बड़ा को उत्राकंड के थानों में तो बड़ी मिली नहीं इसने बड़ा को DSP बनाया गया हार याना में तो यह सभी लोग अंदाज लगाई सकते हैं कि DSP की वाइफ क्या होती है क्या होती है बड़ी? नहीं DSP साथ जीनियर है मारे सब्सक्राइब करते हैं और मेरे बड़ा को खाना बनाना नहीं आता है तो इसलिए बड़ा बड़ी साथ है और के बड़ा को दो रूटी बड़ी बना के दें अभी मेरे तैयारी हो गई है क्योंकि कल में यहां से जा रही हूं ने खाना वगरा सब कुछ खा लिया है तो यहां पर मेहंदी लगाने वाली थी बड़ी की सहेली की बेटी तो उसने अपने हाथों मेहंदी लगा रही थी जो कि मुझे बहुत पसंद आई तो मैंने बोला चल मेरे हाथों मेहंदी लगा रही हूं तो बड़ी ने मुला कि चल तेरे हाथों में भी लगाते हैं तो अब हमने मेंदी वगरा सब कुछ लगा दिये मेरी पैकिंग हो गई है तो आज के ब्लॉग को रखते हैं इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और चैनल को सब सब्सक्राइब करें मैं लेता भागना मिलती हूँ आपको अपने किसी नेक्ट व्लॉग में तब तक के लिए जाय माताती है